नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं अभिसार शर्मा। आप जानते हैं इस वक्त राजनीतिक गलियारों में किस बात की चर्चा है कि जब 20 तारीख को तीसरे चरण के मतदान होंगे उत्तर प्रदेश में, तो उस वक्त प्रधानमंत्री किस न्यूज चैनल को इंटरव्यू देंगे और चुनाव आयोग किस तरह से अपनी आंखें मूंदे रहेगा और चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों की धज्जियां उड़ाती जाए रहेंगी। सवाल मैं आपसे करना चाहता हूं, क्या भारतीय जनता पार्टी की राजनीति सिर्फ और सिर्फ प्रचार के जरिए चलती है? जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, न्यूज क्लिक पर मेरे साथ। मैं आपको कुछ उदाहरण देना चाहता हूं। मसलन कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविदास जयंती के मौके पर श्री रविदास मंदिर में थे। देखिए साहब किस तरह से ढोल मंजीरे बजा रहे हैं औरतों के साथ बैठकर, और यकीनन इस तस्वीर का उनके वोटर पर जरूर असर पड़ेगा। यह तस्वीर कुछ देर बाद मैं आपको बतलाऊंगा, मगर सबसे पहले मैं आपका ध्यान खींचना चाहता हूं एक और वीडियो की तरफ। यह वीडियो जो आपके स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की श्री रविदास मंदिर की यात्रा खत्म होती है। प्रधानमंत्री आते हैं, एक चेयर पर बैठते हैं और वो रविदास मंदिर के बारे में क्या सोचते हैं उस पर अपने विचार लिखते हैं। उन्होंने जो लिखा ये रहा आपकी स्क्रीन पर। खबर ये नहीं है। अब मैं चाहूंगा आप इस वीडियो को फिर से देखिए, देखिए जरा।
उस ऐसे समाज भारत का जिसे हम न्यू इंडिया कहते हैं, और ये जो नया भारत है ये जातिगत आधार पर नहीं बल्कि काम के, विश्वास के, समाज की तमाम उन कुरीतियों से हटकर ऊपर उठ के काम करने वाला समाज है।
तो देखा आपने इस वीडियो को। अब इस वीडियो को दोबारा मैं आपको दिखा रहा हूं। क्यों दिखा रहा हूं? आप देख रहे होंगे कि प्रधानमंत्री आते हैं और जब वो लिख रहे होते हैं तो उनकी कलम पन्ने पर होती ही नहीं है। मैं जानना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री के पास ऐसी कौन सी जादुई कलम है जो बगैर पन्ने को छुए लिख सकती है। अब इसके सिर्फ दो कारण हो सकते हैं। पहली बात, पहले से ही कोई लिख चुका था और बाद में आके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिर्फ कैमरे के लिए आपके सामने यह नजारा पेश किया। दूसरा, प्रधानमंत्री सिर्फ उसे चेक कर रहे थे कि क्या-क्या लिखा हुआ है। मगर देश की जनता ने इसका सीधा प्रसारण देखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कैसे हवा में लहरा रहे थे अपनी कलम, और वो जानते थे कि उनकी इस तस्वीर पर कोई न्यूज चैनल जो है सवाल नहीं उठाने वाला है। उल्टा ये महान पत्रकार इस नजारे की वाहवाही कर रहे थे। देखिए आपके स्क्रीन पर।
मैं आपसे एक पूछना चाहता हूं सवाल, आखिर वजह क्या है कि हमारे राजनेताओं को चुनाव के मौसम में धार्मिक लोग याद आते हैं या भगवान याद आते हैं? जैसे श्री रविदास की याद आ रही थी। देखिए ना प्रधानमंत्री ने किस तरह से ढोल मंजीरा बजाया। प्रधानमंत्री जानते हैं कि कैमरा क्या पसंद करता है, प्रधानमंत्री जानते हैं कि उनका वोटर क्या चीज पसंद करता है। देखिए इसकी एक छोटी सी झलक। और ऐसा नहीं है कि श्री रविदास जयंती के मौके पर सिर्फ प्रधानमंत्री वहां पर थे और धर्म के जरिए राजनीति कर रहे थे, क्योंकि आप जानते हैं कि श्री रविदास जो हैं वो दलितों के एक बहुत बड़े मसीहा, उनके एक बहुत बड़े धर्मगुरु और उनकी जबरदस्त मान्यता बताई जाती है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, मुख्यमंत्री आदित्यनाथ को देखिए, वो भी पहुंच गए मंदिर, श्री रविदास को एक तरह से अपने श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। क्या आप इस तस्वीर को सिर्फ और सिर्फ धार्मिक कहेंगे? अब माननीय राहुल गांधी, जी हां साहब, यहां पर तो आप देख सकते हैं बाकायदा बनारस में जो कि श्री रविदास जी का जन्म स्थान है, वहां पर वो बाकायदा लोगों को लंगर बांट रहे हैं। बनारस पहुंचे हुए अपनी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ। आपसे मैं सवाल पूछना चाहता हूं, इन तीनों वीडियोस को फिर से देखिए। एक में प्रधानमंत्री ढोल मंजीरा बजा रहे हैं, एक में yogi adityanath और एक में राहुल गांधी। क्या इन तीनों को सिर्फ और सिर्फ धर्म से जोड़कर देखा जा सकता है? मैं एक कदम आगे बढ़ के बोलना चाहूंगा, इन तीनों तस्वीरों में किसी भी कीमत पर धर्म नाम की कोई चीज नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कोरी सियासत है। और भारतीय जनता पार्टी तो एक कदम आगे है। अब राहुल गांधी ने क्या किया इसकी तारीफ कोई पत्रकार नहीं करेगा और करनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि मैं बार-बार कहता हूं कि धर्म एक निजी विषय है, उसका हमें प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। मगर प्रधानमंत्री ने जो किया, पूरी फौज पत्रकारों की लग गई उसकी वाहवाही करने। इसकी एक झलक मैं आपको दिखला ही चुका हूं। कहने का अर्थ है दोस्तों कि भाजपा सिर्फ और सिर्फ प्रचार से चलती है और उसके अलावा कुछ नहीं। आपको याद होगा पहले चरण का मतदान, एक रात पहले की बात, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एएनआई के सामने बैठ जाते हैं रात को आठ बजे। एक घंटे दस मिनट तक का वो इंटरव्यू चलता है, तमाम न्यूज चैनल्स पर दिखाया जाता है। चुनाव आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई जाती हैं। और यही नहीं, उसके बाद दूसरे चरण के मतदान से पहले वो दैनिक जागरण को इंटरव्यू देते हैं साहब। दैनिक जागरण जो सबसे ज्यादा बिकने वाले अखबारों में शुमार है।
और सबसे शॉकिंग बात, मुख्यमंत्री आदित्यनाथ सुबह आठ बजे, दूसरे चरण का मतदान सुबह आठ बजे उनके इंटरव्यू का प्रसारण होता है, आधे घंटे का इंटरव्यू। एएनआई उनसे इंटरव्यू करता है, वो एएनआई जिनके बारे में आदित्यनाथ कुछ दिनों पहले ये कह गए थे। फिर देखिए साहब,
देश के वैज्ञानिकों का अभिनंदन करता हूं। क्या करते हो अपन का।
यानी कि भारतीय जनता पार्टी खुला प्रचार करती है चुनावों के दौरान और चुनाव आयोग सोते रहता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है। और इन्होंने प्रचार के बहुत ही अजीबोगरीब तरीके ढूंढ लिए हैं। मसलन आपके स्क्रीन पर हैं देश के माननीय गृह मंत्री अमित शाह पंजाब में चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने कहा कि अगर देश के पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होते तो करतारपुर साहिब कभी भी पाकिस्तान के कब्जे में नहीं होता। मुझे ऐसा कभी-कभी लगता है, हो सकता है अमित शाह जी ने कोई टाइम ट्रैवल मशीन बना ली हो। टाइम ट्रैवल मशीन समझते हैं ना, यानी कि एक ऐसे यंत्र में आप 2022 में बैठ सकते हैं और वो आपको उन्नीस सौ सैंतालीस में लेकर जाएगा, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिर्फ इसी सूरत में देश के पहले प्रधानमंत्री बन सकते हैं। सुनिए पहले अमित शाह ने कहा क्या और फिर मैं उसकी चर्चा करता हूं।
मित्रों, आज मैं आपको भरोसे से कह सकता हूं, देश आजाद हुआ उस वक्त मोदी जी प्रधानमंत्री होते तो करतारपुर साहिब और ननकाना साहिब दोनों भारत के अंदर होते, कभी पाकिस्तान न गए।
यह भी प्रचार का एक बहुत ही अजीबोगरीब तरीका। मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं अमित जी, आप मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए। अगर उन्नीस सौ सैंतालीस या उससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी तरह से पहुंच जाएं, तो जब देश स्वतंत्रता संग्राम में संघर्ष कर रहा था तब क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महात्मा गांधी के साथ खड़े होते या हिंदू महासभा और वीर सावरकर माफी वर्कर के साथ खड़े होते? बताइए। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि आपकी जो पैतृक संस्था है यानी कि आरएसएस, हिंदू महासभा, जब भारत छोड़ो आंदोलन हो रहा था तब ये तमाम संस्थाएं उसमें शिरकत नहीं कर रही थीं। माननीय श्यामा प्रसाद मुखर्जी, उन्होंने तो बाकायदा अंग्रेजों को खत लिख के कहा था कि हम किसी भी सूरत में भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा नहीं ले रहे। बताइए। और बात यहां नहीं रुकती है। सावरकर एकमात्र स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने बार-बार अंग्रेजों को खत लिख के माफी मांगी, यह तक कहा कि आप मुझे छोड़ दो, मैं आपका बिल्कुल वफादार सिपाही और सेवक की तरह काम करूंगा। बार-बार इन्होंने यह लिखा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं अमित शाह जी कि अगर किसी करिश्मे के चलते और अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी टाइम ट्रैवल मशीन में सवार होके पहुंच जाते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस, तो वो गांधी के साथ होंगे, नेहरू और पटेल के साथ होंगे, या फिर सावरकर, हिंदू महासभा और आरएसएस के साथ होंगे, जिनका स्वतंत्रता संग्राम में लगभग न के बराबर योगदान है। जब आप इस तरह का प्रचार करते हैं ना, तो आपको इन सवालों के जवाब देने होंगे। मगर खैर, वो 1947 का दौर था, अब 2022 है। आज के इस दौर के नायक तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं, अमित शाह ही हैं। मगर अब भी चूंकि आपके सामने आपसे सवाल करने वाला मीडिया नहीं है, तो आप ऐसा बहुत कुछ कर जाते हैं जो कायदे से नहीं होना चाहिए। आज मैं आपसे चुनाव प्रचार की बात कर रहा हूं। क्या आपको याद है जब 2019 का लोकसभा चुनाव हुआ था, तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस तरह से बैठ गए थे गुफा के अंदर, और इस वीडियो को न्यूज चैनल्स ने दिन भर दिखाया था। और यह हर बार चुनावों में होता है दोस्तों। याद करिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेपाल के दौरे में थे, पशुपतिनाथ मंदिर जाते हैं। उस वक्त भी मैं नहीं भूला हूं, किसी राज्य में चुनाव हो रहा था, न्यूज चैनल्स ने दिन भर प्रधानमंत्री को इसी तरह से दिखाया था। पश्चिम बंगाल की चुनाव याद है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बांग्लादेश पहुंच जाते हैं, वहां पर वो एक मंदिर में दर्शन कर रहे होते हैं। तमाम न्यूज चैनल्स उस तस्वीर को दिखाते हैं और वही तस्वीरें पश्चिम बंगाल की जनता को दिखाई जाती हैं, क्योंकि वो मंदिर पश्चिम बंगाल के एक समुदाय के लिए खासा मायने रखता है। बार-बार इतिहास दोहराया जाता है। और आप जानते हैं सबसे शॉकिंग बात क्या है? इन्होंने विदेश नीति, कूटनीति और विदेशी दौरों का इस्तेमाल अपनी निजी राजनीति के लिए किया है। अब नेपाल का दौरा, बांग्लादेश का दौरा, और आप उसका इस्तेमाल किस लिए कर रहे हैं? पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश में वोट्स हासिल करने के लिए। मैं यही तो समझना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी के लिए क्या कूटनीति, राजनीति, इसमें कोई मर्यादा नहीं है? क्या इसका कोई मायने नहीं है? मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं 2017 का गुजरात चुनाव, राहुल गांधी एक इंटरव्यू दे देते हैं चुनाव के दिन और उनके खिलाफ चुनाव आयोग एफआईआर दर्ज कर देती है। मामला क्या है मैं आपको बतलाता हूं। चुनाव आयोग ने राहुल गांधी के खिलाफ 2017 गुजरात चुनाव में एफआईआर के आदेश दे दिए थे, मगर इस बार चुनाव आयोग खामोश है और प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जो इंटरव्यूज दे रहे हैं वो गुनाह क्यों है और किस धारा के तहत है, यह मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 की धारा 126(3 का यह साफ तौर पर उल्लंघन है।
अब तो इसकी कोई चर्चा ही नहीं कर रहा है। साफ तौर पर जो रोड शोज को लेकर या चुनावी सभाओं को लेकर दिशा निर्देश हैं चुनाव आयोग के, उसका उल्लंघन भाजपा के नेता बार-बार कर रहे हैं। उनकी तरफ तो ध्यान ही नहीं जा रहा है किसी का। उल्टा विपक्ष के खिलाफ धड़ाधड़ एफआईआर दर्ज किए जा रहे हैं। मैं इसलिए तो आपसे पूछता हूं कि यह चुनाव निष्पक्ष कैसे हो सकता है? आप में से कई लोग कहते हैं कि अभिसार भाई देखिए ईवीएम्स हैक कर देगी बीजेपी। नहीं, इसके दो जवाब हैं। पहली बात, मैं खुद ईवीएम हैक किए जा सकते हैं इसमें विश्वास नहीं करता, मेरे पास ऐसे कोई प्रमाण नहीं है, नंबर एक। नंबर दो, भाजपा को ईवीएम हैक करने की क्या जरूरत है? उन्होंने तो पूरी व्यवस्था को हैक कर दिया है। मैं जो आपको तमाम मिसालें अभी इस कार्यक्रम में बता रहा हूं वो यही बतला रहा हूं कि लोकतंत्र हैक हो चुका है, चुनाव आयोग हैक हो चुका है, क्योंकि उसके दिशा निर्देशों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। किसी को परवाह है? ना मीडिया को है, ना जनता को है। मगर इस शो का नाम है बोल के लब आजाद हैं तेरे। हमें परवाह है और हम ये मुद्दे उठाते रहेंगे। नमस्कार।